दोस्तों, आपका बुरे से बुरा सपना क्या हो सकता है? क्या किसी नदी में गहराई तक डूब जाना या फिर आसमान से बहुत ऊंचाई से गिरना? इन दोनों ही केसेस में हो सकता है आपको बचाया जा सके, लेकिन क्या हो अगर आपको जिंदा दफना दिया जाए? जिंदा दफनाया जाना एक बहुत बुरा सपना है। ताबूत में बंद होने की वजह से ऑक्सीजन लिमिटेड होगी और बचने का कोई चांस नहीं। लेकिन इतिहास में ऐसा बहुत से लोगों के साथ हो चुका है जिन्हें गलती से दफनाया गया है। लेकिन असल पॉइंट उसके बाद का है कि क्या वो बच पाए। आइए जानते हैं उनके हैरान कर देने वाले किस्से। ये किस्सा है 1947 का। फ्रांस का एक एंजेलो नाम का एक लड़का था। उसकी उम्र लगभग 19 साल थी। उन दिनों मोटरसाइकिल का क्रेज लोगों में नया नया था और एंजेलो भी मोटरसाइकिल के पीछे पागल था। हालांकि उसे मोटरसाइकिल चलानी नहीं आती थी, फिर भी वो बाइक लेके एक दिन राइड पर निकल गया और ज्यादा नॉलेज ना होने की वजह से वो एक दीवार से जा टकराया, जिसके कारण उसके सिर पर ईंट लग गई। जब वहां पर लोग पहुंचे तब उन्होंने पाया कि वो मर चुका है और जब उसके पेरेंट्स ने उसे देखा तो वो खुद को संभाल ही नहीं पाए। फिर जैसा कि हर मरे हुए इंसान का दाह संस्कार किया जाता है, वैसे ही उसका भी किया गया। लोगों ने उसे कॉफिन में डालकर दफना दिया। दो दिन बाद इंश्योरेंस कंपनी ने एक्सीडेंट का क्लेम देने से पहले इन्वेस्टिगेशन की मांग की। फिर इन्वेस्टिगेशन के लिए उसकी बॉडी को निकाला गया और लोगों ने जो देखा उसे देखकर वो दंग रह गए। एंजेलो अभी भी जिंदा था। एक्सीडेंट में उसकी बॉडी कोमा में एक ऐसी स्टेज में चली गई थी जहां पर ऑक्सीजन की जरूरत बॉडी को बहुत कम पड़ती है। हालांकि उसकी हालत गंभीर जरूर थी, पर उसे कॉफिन से निकालने के बाद उसने कुछ ही दिनों में अच्छी खासी रिकवरी कर ली। लेकिन जो लोग इस इवेंट के गवाह थे उन्हें आज भी ये एक मिरेकल लगता है। अगला इवेंट 1889 का है। ऑक्टिवा स्मिथ नाम की एक औरत की शादी जेम्स हैचर नाम के एक आदमी के साथ हुई थी। शादी के एक साल बाद उन्हें एक बेटा हुआ जिसका नाम इन्होंने जैकब रखा। उन दिनों बच्चे अक्सर एक महामारी बीमारी के कारण पैदा होने के कुछ ही दिनों बाद मर जा रहे थे और कुछ ही बच्चे सरवाइव कर पा रहे थे। अनफॉर्चुनेटली जैकब सरवाइव करने वाले बच्चों में से नहीं था और नवविवाहित दंपति ने अपने बच्चे को जन्म देने के कुछ ही दिनों में खो दिया। उसके बाद जैकब की मां ऑक्टिवा डिप्रेशन में चली गई और कई महीनों तक बिस्तर पर ही पड़ी रही। डिप्रेशन के कुछ ही महीनों बाद ऑक्टिवा का दिमाग कोमा में चला गया और उसे मई अठारह सौ इक्यानवे में डेड डिक्लेयर कर दिया गया। उन दिनों गर्मी के दिन थे, इसलिए जल्दी ही ऑक्टिवा को दफना दिया गया। हालांकि कुछ ही दिनों बाद उस शहर में कई सारे लोग ऑक्टिवा की तरह ही कोमा में जाने लगे और फिर रिसर्च में पता चला कि टेस्टिफ्लाई के काटने पर यह अजीब तरह की बीमारी फैली है। हालांकि लोग कोमा से कुछ ही दिनों में निकल जा रहे थे, इसलिए जेम्स ने जब ये देखा तो उसका दिमाग ठनक गया। उसे लगा कि शायद ऑक्टिवा भी जिंदा हो। और guys you know what, James का अंदाजा बिल्कुल सही था, लेकिन जेम्स ने काफी देरी कर दी थी। जब ऑक्टिवा का कॉफिन खोला गया तब कॉफिन के ऊपर नाखून की खरोच थी और ऑक्टिवा के चेहरे पर बहुत डर समाया हुआ था। उसकी कॉफिन टाइटली पैक्ड थी, जिसके कारण वो बिल्कुल भी सरवाइव नहीं कर पाई।
अगला डरावना और खौफनाक किस्सा है 1817 का। यूनाइटेड किंगडम का शहर बाथ के मेयर उस वक्त हुआ करते थे मिस्टर कॉर्निश। कॉर्निश की मौत 1817 में एक बुखार के कारण हुई थी। बुखार के दौरान पहले वो बीमार हुए, फिर कोमा में गए और आखिरकार मर गए। कॉर्निश के शरीर को जल्दी ही दफना दिया गया था और दफनाने के बाद जब रिश्तेदार वापस जा रहे थे तब उन्होंने वहां पर कॉर्निश की आवाज सुनी। यह आवाज बहुत हल्की थी। हालांकि लोगों ने तुरंत उस आवाज की तरफ रिएक्ट किया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी और कॉर्निश मर चुके थे। उसकी आंख खुली हुई थी और उसके हाथ और पांव खून से सने हुए थे। कॉफिन में बंद कॉर्निश ने डर से अपनी उंगलियां तक चबा ली थी। कॉर्निश की बहन ये सब इंसिडेंट देखकर पूरी तरह डर गई और उसने अपने रिश्तेदारों से कहा कि जब वो मर जाए तो पहले कुल्हाड़ी से उसका गला काट दिया जाए, उसके बाद ही उसे दफनाया जाए। उसके बाद कॉर्निश की बहन को क्लस्ट्रोफोबिया हो गया। ये वो बीमारी है जब किसी इंसान को बंद कमरे या बंद जगह में मर जाने का डर होने लगता है। दोस्तों, जिंदा दफनाया जाना बहुत ही हॉरिफाइंग इवेंट है। इससे बचने के लिए शायद ही कोई ट्यूटोरियल दिया जा सकता है, लेकिन रशिया में एक 35 साल के एक आदमी ने ऐसा ही करने की कोशिश की थी। उसने अपने दोस्त की मदद से खुद को जिंदा दफनाने का प्लान किया। न जाने उसे क्यों ऐसा लगता था कि अगर उसे 24 घंटे तक दफना दिया जाए तो वो पूरी लाइफ के लिए एक भाग्यशाली इंसान बन जाएगा। उस आदमी ने एक कब्र खोदी और कॉफिन का इंतजाम किया। उस कॉफिन में एक पानी की बोतल और एक सेलफोन रखा और कॉफिन में एक पाइप लगा दी ताकि ऑक्सीजन की सप्लाई बनी रहे। उसे कॉफिन में दफनाए जाने के बाद एक बार उसने अपने दोस्त को फोन करके केवल इतना कहा कि वो ठीक है। उसके अगले दिन जब उस आदमी का दोस्त उस कब्र पर पहुंचा तो वो हैरान रह गया क्योंकि वो मर चुका था। बीती रात हुई बारिश के कारण उसकी पाइप ब्लॉक हो गई थी और एक फुट नीचे दबे होने के कारण उसकी कॉफिन पर बारिश का प्रेशर भी काफी था। उसने खुद को बचाने के काफी प्रयास किए लेकिन बच नहीं पाया। ये कहानी जितनी दुखद है उतनी ज्यादा दुखद ये है कि उस वक्त रशिया में जिंदा दफनाया जाना एक बहुत बड़ा इंटरनेट ट्रेंड था और लोग इंटरनेट पर पॉपुलर होने के लिए ऐसा करते रहते थे और न जाने ऐसी कितनी घटनाएं और कहानियां आज तक लोगों के सामने नहीं आई। दोस्तों, इसलिए इंसान को इस तरह की ढोंग और अंधविश्वास के साथ साथ बेवकूफ़ी से बचना चाहिए, क्योंकि कब ये आपकी जान ले ले ये कोई नहीं जानता। तो दोस्तों, अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिला तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर देना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी जरूर शेयर करना। और यदि आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन ऑन कर लो ताकि हमारे आने वाले इंटरेस्टिंग वीडियो आप मिस ना करो। मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।